ईमान का पहला दर्जा, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा।
ये तुम किस चीज़ के पॉइंटर्स बना रहे हो?
तुमको पता है ईमान के दस दर्जे हैं।
ये तुमने कहाँ पढ़ा?
हदीस में है कि ईमान के दस दर्जे हैं, तो मैं सोच रहा था कि मैं ईमान के कौन से दर्जे पे पहुंचा हूँ। तकरीबन इतने साल हो गए हैं तो कहीं ना कहीं तो पहुंचा हूँगा, पहला दर्जा या दूसरा या उससे नीचे आ गया, क्या पता।
Right right right. But this is very interesting. ये तो मैं भी पता करना चाहूँगी एंड I am sure हमारे जो व्यूअर्स हैं वो भी ये जानना चाहेंगे कि वो ईमान के किस दर्जे पर हैं
और हम लोगों को पता करना चाहिए भी, क्योंकि ईमान एक ऐसी चीज़ है कब हमसे जुदा हो जाए पता नहीं चलता, तो इसे पकड़ के रखना मजबूती के साथ बहुत ज़रूरी होता है।
और पता नहीं चलता। बल्कि हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हम जिस भी दर्जे पर हों हम आगे बढ़ें, आगे जाएं।
हम्म तो मेरे ख्याल से चलो आज हम लोग पता लगाते हैं इस प्रोग्राम के ज़रिए, नाजरीन भी हमारा साथ देंगे कि ईमान के जो दस दर्जे हैं वो क्या दस दर्जे हैं और हम ईमान के किस दर्जे पर फ़ायज़ हैं या हो सकते हैं, तो ये जानना बहुत ज़रूरी है।
जी,
इंटरेस्टिंग प्रोग्राम है आज का।
बहुत ज़रूरी है।
इस पर बात करने के लिए आइए बड़े ही इज़्ज़त और एहतराम के साथ शो पर इस्तकबाल करते हैं और मुलाकात करते हैं हर दिल अज़ीज़ जनाब Prof.
जी,
Kamaluddin Akbar साहब का। सलाम अलैकुम।
वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
सलाम अलैकुम।
वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।
हमारा साहब एक बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है, हम लोग बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं, कहानी वगैरह भी जब घर में सुनाई जाती थी यही होती थी कि देखो ईमान के दस दर्जे हैं, और जनाब मीसम और कंबर का शायद वाक़या भी है कुछ ऐसे ही। तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि ईमान के दस दर्जे हैं, इस दस दर्जे में के बारे में अगर पता लगाना है कि हम ईमान के कौन से दर्जे पर हैं तो कैसे पता चलेगा?
ये मुमकिन है? सबसे पहले तो मैं यही जानना चाहती हूँ।
जी
नहीं, मैं पहले एक सवाल आपसे करूं, आप जब से पैदा हुए हैं आपका दिल धड़क रहा है
जी
जी धड़क रहा है।
इतनी बार है, तो ब्लड प्रेशर जानने के लिए मशीन की ज़रूरत क्यों है?
हम्म
आप बताइए इस वक्त आपका ब्लड प्रेशर क्या है?
ये तो मैं कैलकुलेट नहीं कर, गुस्से में होऊंगा तो ज़्यादा बता सकता हूँ कि हाई हो गया हूँ।
आप आप ब्लड नहीं नहीं हाई हाई हो गया या लो हो गया इतना
<laughs>
जी,
आप कह सकते हैं, मान लें उसका भी अंदाज़ा बड़ा मुश्किल होता है, लेकिन आप बता सकते हैं कि ब्लड प्रेशर हो गया है।
हाँ जी। हम्म
लेकिन कोई आदमी जब तक मशीन नहीं लगाएगा ब्लड प्रेशर को जांच नहीं सकता, इवन डॉक्टर नहीं बता सकता कि ब्लड प्रेशर इसका ज़्यादा है।
राइट, जी,
जी।
तो वैसे ही जो चीज़ें इंटरनल होती हैं, जो इंटरनल एस्पेक्ट होते हैं, उसको वही बात बता सकते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर वो पहले ज़माने में भी था, बुखार है, जिस्म गर्म हो गया, बाज़ औक़ात जिस्म गर्म होता है बुखार नहीं होता,
हाँ
अच्छा,
फीवर नहीं है। कभी कभी ये होता है उतना महसूस नहीं हो रहा मगर फीवर है, तो ये थर्मामीटर ही बताता है कि बुखार है कि नहीं
होता है, नहीं है,
ये नहीं है, बिल्कुल।
है, कि कोई आदमी ख़ुद से तय करने लगे कि साहब हमारा ये होगा।
यानी एक डिवाइस होती है, एक चीज़ होती है स्पेशल।
हाँ, यानी गिरावट तबीयत में महसूस हो सकती है, कुछ और हो सकता है, लेकिन ये कि एग्जैक्टली आप जान लें ये मुमकिन नहीं, क्योंकि ईमान का ताल्लुक़ इंसान की रूह से होता है बुनियादी तौर पर।
जी जी,
कि कोई देखिए एक ही अमल होता है, अब इस अमल की क्वालिटी को कोई मशीन होती तो जैसे मैंने मशीन में डाला होता तो वो उसका
पता चल
पता चल जाता।
जवाब दे देती है ना कि ये है।
जाता कितने डिग्री का ईमान है।
जी।
जी।
किसी एक आदमी, देखिए जनाब फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, हज़रत अली और इमाम हसन, इमाम हुसैन और जनाब फ़िज़्ज़ा ने रोज़ा रखा था, नज़र और मन्नत के तहत
हम्म। हम्म।
जी।
रोज़ा रखा था, और फिर वो जब इफ्तार का मौका आया तो रोटी अपने यहाँ की अपने सामने की उठा के दे दी, एक
जी बिल्कुल
जी।
मरतबा मिस्कीन पुअर को दे दी, एक मरतबा यतीम ऑर्फन को दे दी।
बिल्कुल।
दूसरे दिन बग़ैर पानी के, यानी रोज़ रोटी के रोज़ सिर्फ पानी पर इफ्तार किया, पानी से सहरी की। तीसरा रोज़ा भी ऐसे ही रखा और एक कैदी था जो मदीने के पर आउटस्कर्ट के में नहीं जा सकता था, वो उसको दे दी। तो अल्लाह ने पूरा सूरह हल अता उतारा कि तुम्हें ये है और ये है और ये है। तीन दिन जौ की रोटी, वो उससे अच्छी क्वालिटी की रोटी तो आजकल बन सकती है, यानी मटीरियल पॉइंट ऑफ व्यू से
जी।
बिल्कुल।
आज बनाई जा सकती है, लेकिन कुरान ने सारा सूरा उतार दिया। अच्छा, उन्हीं के लिए मैं कहता हूँ कि हज़रत अली अलैहिस्सलाम के लिए मिलता है कि आपने ऊँटों की पूरी कतार दे दी थी एक
जी
जी।
रोटी की, मगर पूरा सूरा नहीं आया।
हाँ।
तो इसका मतलब है कि जो एग्जामिनिंग अथॉरिटी है गॉड की, वो ख़ुद फ़ैसला करती है कि किस मौके पर क्या चीज़ है।
जी।
जी।
अब कोई जैसे जो आपने जिसको कोट किया, अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, कोटेशन है जनाब अबू ज़र के लिए और हज़रत सलमान के लिए, मिक़दाद, हाँ कि अबू ज़र सात दर्जा ईमान पर और मिक़दाद आठ दर्जा ईमान पर,
हाँ आज अच्छा हाँ शायद नाम लेने मेरे कंफ्यूजन हो गया होगा। ओके। आठ हम्म।
जी।
जनाब अबू ज़र और जनाब सलमान।
और जनाब सलमान, हाँ जनाब नहीं, अबू ज़र सात, वो मिक़दाद आठ और दस दर्जे पर हज़रत सलमान फ़ाइज़ हैं, हैं उस दर्जे के ऊपर है।
हाँ हाँ ओके।
मगर हाँ बताया,
अच्छा चार लोगों को बताया था।
जी।
पैगंबर बता भी सकते थे और भी बता सकते थे।
जी जी।
तो मकसद ये कि पैगंबर को तो भाई वो वैसा ही है जैसे डॉक्टर साहब हमारा ब्लड प्रेशर बता देते हैं, हैं यानी उन्होंने वो कुछ किया नहीं ब्लड प्रेशर में, लेकिन सिर्फ एग्जामिन कर दिया है।
जी, जी।
तो जो ज़ात ईमान के दर्जे अता कर रही होगी उससे उनका डायरेक्ट लिंक है, इसलिए उन्होंने बता दिया,
बिल्कुल वाह वाह क्या कहने। जी। हाँ वो बता सकते हैं उनके
जी।
वो बता सकते हैं।
पास। जी।
तो कहना ये है कि एक ख़राबी और भी है, अगर आदमी ख़ुद समझने लगे कि मैं मोमिन हूँ और <laughs> अपने उस बारे में फ़ैसला करने लगे तो और ख़तरनाक हो जाता है
जी।
हम्म।
कि ये अपनी बातचीत को कुछ समझ रहा है, इसकी कोई
हाँ।
बिल्कुल।
हैसियत है। जैसे कि एक हदीस में है कि अल्लाह ताला को गुनाहगारों का शर्मिंदा रहना और अपने को ज़लील समझना ज़्यादा पसंद है बनिस्बत अमल करने वालों की इस्तिग़ना या उनका बेपरवाही से कि हम तो कर ही चुके हैं, क्या है, अरे हम तो बहुत नमाज़ें पढ़ चुके हैं, हमने तो इतनी मरतबा ज़ियारत इमाम की है और
हम्म। हम्म। बेपरवाही से। जी।
जी, जी।
इतनी मरतबा मैंने हज किया है।
हम्म।
जब वो तकब्बुर आ जाता है।
अल्लाह को इसके मुकाबले में उसका कांपना और फरियाद करना कि मैं तो कुछ नहीं हूँ, मेरी तो कोई हैसियत नहीं है, अल्लाह को यह ज़्यादा पसंद है।
जी।
वो ज़्यादा
पसंद है।
ईमा,
मायने कर
जी।
ईमान में तो यही है कि जब आप अपने को कुछ ना समझे तभी ईमान है, वो है ना।
जी।
तो
तो
अच्छा।
इसलिए
कोई तरीका है प्रोफेसर साहब जिसके ज़रिए एटलीस्ट ये पता लगाया जाए कि हमारा जो ईमान है वो खालिस है या नहीं, या हम कोई गलत रास्ते पे नहीं जा रहे हैं?
हाँ ये तो जी।
हाँ नहीं, जो पूरी कैफियत जो है आपकी, जो अपने आप आपको पता लगाने लगे।
एक
जिस वक्त आपका दिल लग रहा होता है किसी कार्य खैर में या नेकी में, चैरिटी में, सच्चाई में, आप ख़ुद महसूस करते हैं, हाँ वो आपको महसूस होने लगता है।
जी। जी। जो सुकून मिलता है, जी।
जिस वक्त हम लोग इबादत में टाल टाल मटोल करते हैं और इस तरह से करते हैं तो हमें ख़ुद महसूस होता है कि नहीं, हमने सही नहीं किया।
जी। काफ़ी बार ऐसा भी होता है कि हम किसी गुनाह की तरफ जा रहे होते हैं और हमारा नफ्स हमें रोक रहा होता है, यानी एक पॉजिटिव साइन है ये।
हाँ बिल्कुल, वो तो हाँ नहीं, वो वो तो रोकेगा ही आपको, यानी बुराई की तरफ जैसे उभारने वाला है वैसे ही वो कह, एक कहलाता है नफ्स लव्वामा, जो मलामत करता है, नफ्स के तुमने गलत किया या ये गलत है, इसका है।
जी। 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 हम्म हम्म।
और एक नफ्स अम्मारा है जो बुराई की तरफ उभारता है। और इंसान को असल में ये दोनों के
ये दोनों नफ्स हमारे अंदर
जी।
दोनों हाँ पाए जाते हैं, सबके अंदर होते हैं।
पाए जाते हैं। अच्छा।
बस कमाल यही है कि इसको बैलेंस करना है, इसको बैलेंस करना है कि भाई ये वाला न जीतने पाए, दोनों टीमें हमारे पास हैं।
बैलेंस करना है। जी। जी जी।
और आज
अच्छा, हमको खुद इंटरनली फाइट करना है।
जी।
अरे इसका मतलब ये है कि जैसे बिल्कुल वीडियो गेम आप खेल रहे हैं तो अल्लाह ने भी एक ऐसा वो बना दिया, सिस्टम बना दिया है जिसमें आपको फाइट करना है और ने,
हाँ। हाँ।
चॉइस हमारे हाथ में है।
नेकी को, नेकी प्रवेल करे और बुराई के ऊपर आप फतह पाएँ।
जी।
जी।
भाई जी तो चाहता है कि हम हलवा खा लें, हैं,
हाँ। हम्म।
बट अगर सेहत को सूट ना हो।
मगर अगर मगर ये कि यार रोज़ा है, रमज़ान का महीना है, घर भर गया हुआ है बाज़ार में शॉपिंग करने के लिए गया हुआ है, जल्दी से लाओ दूध डालेंगे, चाय बनाएंगे, पी लेंगे, मुंह पोंछ के बैठ जाएंगे, इफ्तार के वक्त सबके साथ इफ्तार करेंगे।
जी। जी।
ये मगर हमारे दिमाग में अब इस वक्त तसव्वुर मौजूद है कि ये तो नहीं रहेंगे, कोई देखने वाला नहीं, अल्लाह देख रहा है।
हम्म।
हमने रोज़ा रखा, सहरी से लेकर इफ्तार तक रोज़ा रखा, तो उसमें हमें ये तसव्वुर है कि खुदा देख रहा है, खुदा की वजह से रखा, कोई देखे ना देखे।
जी।
ये ना, ये सबसे बड़ी बात ये, इसीलिए कहा जाता है कि मोमिन के अमल से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट उसकी नीयत, उसका मोटिव होता
बिल्कुल।
अच्छा।
है जो अमल के पीछे होता है, वो वो नहीं है।
हम्म। अगर वही खालिस है तो फिर
अच्छा, नमाज सब लोग पढ़ते हैं, दो दो रकत सब लोग नमाज़ पढ़ रहे हैं, मगर एक बात ये बताइए कि नमाज की भी अहमियत में दो रकत नमाज जिसने पढ़ी है और दो रकत नमाज मतलब जनाब मीसम ने पढ़ी और दो रकत नमाज अबू ज़र ने पढ़ी है और दो रकत सलमान ने पढ़ी है, तो हम सब लोग बराबर हैं?
डिफरेंस है। जी नहीं।
पॉसिबल नहीं है, सब कहने लगे।
नहीं, बिल्कुल।
फिर दो रकत नमाज हज़रत अली ने पढ़ी है तो वो भी अच्छा, उसी आदमी की नमाज इमाम हुसैन ने पता नहीं कितनी नमाज़ें पढ़ी हैं, कोई उसकी हद नहीं हो सकती, मगर ज़ोहर के वक्त जो नमाज़ उन्होंने आशूर के दिन पढ़ी है, जब तीर बरस रहे हैं, उसकी कैफियत क्या बताई जाए।
बिल्कुल
और
बिल्कुल, बिल्कुल।
बिल्कुल।
असर में सजदे के वक्त जो नमाज़ उन्होंने सजदा किया है, खुदा का
अलग कैफियत है।
उसकी अज़मत।
खंजर चल रहा है, तो इसका मतलब है कि उस आदमी की ज़िंदगी में भी इम्तिहानात के स्टेजेस होते रहते हैं जो बुलंद करते रहते हैं।
जी। अलग अलग। जी।
अच्छा, उस <laughs> मैं अक्सर कहता हूँ देखिए कि बहुत से मोमिनीन जो ये सवाब काउंट किया करते हैं कि वही इसमें इतना सवाब है और
जी।
जी जी, अक्सर
हाँ,
इसमें यूँ
होता है।
ये तो बहुत बहुत अच्छा कैलकुलेशन भी होता है।
है, बहुत है। अब वो वो शौक़ दिलाने वाली बात होती है कि ये करोगे तो ये, मतलब मान लीजिए वो कीवी खाने से पता नहीं कितनी कैलोरीज मिल जाती हैं, ये कहा जा रहा है।
अच्छा। हम्म।
अब एक आदमी मतलब आधी कीवी खा ली, इतनी कैलोरी हो जाती है।
जी।
ये ज़िंदगी का मकसद नहीं है। परवरदिगार आलम ने आपको जो दिया है ये शौक़ दिलाने के लिए, महज इस नहीं बस यही चीज़ उसके अंदर ले दे के रह गई है अमल में,
खासकर जो रमज़ान में होता है। जी।
हम्म।
अमल की शान ये है कि अमल उससे बेनियाज होना चाहिए इंसान को।
बिल्कुल बिल्कुल।
थर्ड पूछ।
चलिए अच्छा, एक चीज़ है यहाँ पर और मैं जानना चाहूँगा, और बहुत कॉमन सी चीज़ है प्रोफेसर साहब ये, और मेरे ख्याल से ये सबके साथ भी होता है। कभी-कभी ऐसा होता है कि आ, हमें हक़ की पहचान होती है, हमारे दिल में होती है, लेकिन हमारा नुकसान ना हो इसलिए हम बातिल के साथ अपना सौदा कर लेते हैं और दिल ही दिल में कर लेते हैं क्योंकि उसमें हमारा फ़ायदा भी होता है।
हम्म। जी।
तो इस चीज़ को जो बहुत कॉमन है, बहुत जनरलाइज भी है, और लेकिन हम सामने अपने आप को प्रोटेक्ट करते हैं कि नहीं हमारा ईमान बाकी है, हमने कुछ गलत नहीं किया है, तो इस चीज़ को कैसे हम लोग को कंट्रोल करें?
देखिए एक चीज़ जो बात आपने कही उमूमन होता है, सही है कि वो तो कहते हैं कि वो ये कह रहे हैं कि साहब वो अब हम क्या करते, रिश्वत तो ली ही जाती है और हालात ऐसे हैं और
हाँ।
उसके बगैर काम नहीं होगा।
रिश्वत दी इसके बगैर काम नहीं होता, या इसके बगैर ये एक बड़ी मुश्किल मंजिल होती है, या ये कि भाई झूठ ना बोलें तो कैसे काम चलेगा, और अगर धोखा ना दें तो कैसे काम चले, बिज़नेस कर रहे हैं और हर चीज़, ये ये सब वो चीज़ें ली जाती हैं।
हम्म। जी।
लेकिन मानी बात है कि एक चीज़ सवाल ये है कि आप क्या करना चाहते हैं, कीमती चीज़ को सस्ते दाम पर बेचना चाहते हैं बिज़नेस में, या सस्ती चीज़ को कीमती दामों में देना चाहते हैं।
जी।
तो हर बिजनेसमैन यही चाहता है कि जो चीज़ है, यानी मैं मेरे मेरे पास मान लें थोड़ी देर को कि एक तोला सोना है, वो कोई आदमी मुझसे कह रहा है कि तुम मसलन एक हज़ार ईंटों में दे दो मुझे, तो मैं कभी दूंगा नहीं क्योंकि मैं सोने की कीमत को ज़्यादा समझता हूँ।
हम्म।
वैसे अब ये उसके सामने फ़ैसला हो जाता है कि उसके सामने हक़ और बातिल है, हक़ को वो ज़्यादा अहमियत देता है या बातिल को ज़्यादा अहमियत देता है।
जी।
बहुत मशहूर वाक़यात में
टेम्परेरी फ़ायदा, लेकिन कभी-कभी ऐसा तो
जी।
नहीं, हाँ फ़ायदा है, मगर जिस फ़ायदे को उसने हासिल किया, जैसे इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम के ज़माने में मिलता था कि एक आपका मुहिब था, चाहने वाला था, उसने आपसे इमाम से कहा कि मौला मैं बहुत गरीब हूँ, मैं बहुत गरीब हूँ।
ज़्यादातर बातिल में ही मिलता है। हम्म।
तो हज़रत ने वही, जैसे वो तो नफ्सियाती तरबियत करते थे, हज़रत ने कहा कि नहीं तुम गरीब नहीं, झूठ नहीं बोला करो, तुम गरीब नहीं हो।
हम्म हम्म।
तो वो बार बार ही कहता था नहीं मैं गरीब हूँ, नहीं मौला कुछ नहीं, भाई इतना एक कपड़ा है मेरे पास, घर में कुछ नहीं है, ये नहीं। हज़रत ने कहा अच्छा तुम्हारे पास एक चीज़ है, जो चीज़ है तुम्हारे पास वो तुम हमें बेचोगे, जिस कॉस्ट पर कहो हम तुमसे ख़रीद लेंगे।
ओ।
तो उसने कहा कि मौला आप अगर चाहें तो मैं उसको बेचूंगा, आपको मैं दिए देता हूँ यूँ ही, अगर कोई चीज़ है नहीं कुछ, लेकिन अगर आप समझते हैं तो मैं अभी भी तैयार हूँ। नहीं नहीं हम ख़रीदेंगे ख़रीदेंगे।
अच्छा। हम्म।
कहा बताइए तो क्या चीज़ है? कहा हमारी मोहब्बत, तुम जो हमसे मोहब्बत करते हो, अहले बैत से और रसूल से मोहब्बत करते हो, वो बेच दो, जो कॉस्ट को दे दे।
ओ हो हो,
तो उसने कहा कि ये नहीं करूँगा। तो आपने फरमाया कि इतने अमीर हो के अपनी गरीबी की बातें करते हो, तुम्हारे पास ऐसी चीज़ है सारी दुनिया नहीं ख़रीद सकती तुमसे,
जी।
वाह।
जब सारी दुनिया नहीं ख़रीद सकती तुम गरीब कहाँ से हो गए? <laughs> तो मकसद ये है कि ये चीज़ जो है ईमान आदमी के अंदर एक
जी।
जी।
ताकत पैदा कर देता है,
राइट।
ताकत पैदा कर।
अगर वाकई ईमान है।
हम्म।
जिसको वो ईमान समझ रहा था ईमान नहीं था।
हम्म।
मसलन मान लीजिए हम हमारे एतबार से ईमान ये है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह कहे, वली वली अल्लाह कहे, ये हमारा ईमान था, और नमाज़ पढ़े हो, नमाज़ इस तरह पढ़े हो, हज करे हो,
जी जी।
हम्म।
ज़ियारत करे, ये हम समझ रहे थे कि ईमान है।
असलन तो ये ईमान का सब ज़ाहिर था, इसके पीछे तो कोई चीज़ थी जो रूह थी उसकी, बॉडी मौजूद है, रूह गायब है, तो अगर रूह गायब होगी तो बॉडी मुर्दा होगी।
जी। बिल्कुल ठीक। पाक और ताहिर ना हो। जी, जी।
मतलब ये कह सकते हैं जो भी हम अमल अंजाम दे रहे हैं ये स्पेशली हमारा रूह जो है, हमारी रूह हमारा टारगेट होना है।
जी।
नहीं, हम उसको समझ बूझ के कर रहे हैं ना।
हाँ।
मिसाल के तौर पर आप सदका करते हैं, चैरिटी बहुत अच्छी चीज़ है, आप दिखावे के लिए कर रहे हैं, खुदा के लिए नहीं कर रहे हैं।
हाँ।
मैं मैं बस इस पर खुश होता हूँ कि मस्जिद में जैसा इफ्तार मैं करवाता हूँ कोई करवा नहीं पाता।
वो जो
बिल्कुल,
यहाँ इक्कीस इक्कीस तारीख को मैं इफ्तार करवाता हूँ मौला की याद में, मगर जो वाकई मैंने करवा दिया, अब दिल में कहता कुछ ही
तकब्बुर आ जाता है जब।
नो वन can.
से नहीं, और लोग तारीफ़ करें भाई बहुत उम्दा इफ्तार कराया, तो बन भी रहा है, अरे क्या कुछ भी नहीं, मौला की शान में आज तो शहादत है,
जी। जी। जी, बस
ये तो बहुत नफ्स वाली बात।
ये ये ये, ये है, मगर दिल में सोचता हाँ जो मैंने करवा दिया।
दिल ही दिल में सोच रहे हैं। जी।
पर अच्छा ये फीलिंग देखिए बहुत कॉमन सी है, आएगी प्रोफेसर साहब, किसी को भी आ सकती है।
जी।
इस पर मैं मैं चाह रहा था कि इसको कंट्रोल कैसे करें, मतलब क्या अगर कोई जैसे फॉर एग्जांपल हम और नीलम प्रोग्राम कर रहे हैं, अभी कोई मिला हम लोग को बोलेगा नहीं आप लोग का प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है, तो अब दिल ही दिल में तो हम लोग खुश होंगे, तो उसे हम जवाब क्या दें?
आ, नहीं, खुश आप होते हैं, अच्छा लगा, नहीं ये तकब्बुर भी नहीं हुआ, अच्छा लगा।
तो क्या ये तकब्बुर थोड़ी ना हो गया मतलब?
जैसे इमाम से किसी ने फरमाया कि इमाम से पूछा कि मौला ये बताइए कि जब हमारे हम लोग अच्छा काम करते हैं तो हम खुशी महसूस करते हैं, तो हज़रत ने फरमाया कि तुम्हारे लिए ठीक है, तुम्हारे लिए ठीक है कि अगर तुम अच्छा काम करके खुश होते हो तो तुम्हारे लिए ठीक है।
हाँ।
तो लोगों ने पूछा कि क्यों, इनके लिए क्यों ठीक है? तो आपने फरमाया कि वो रिवायत नकल फरमाई कि जो गुनाह वो आम मोमिनीन के लिए जो सवाब की नेकियों के काम होते हैं वो अल्लाह के जो अबरार बंदे हैं उनके लिए गुनाह में शुमार होते हैं।
ओह!
मसलन मासूम है या जनाब अबू ज़र हैं या जनाब सलमान है।
जी। हम्म।
अब देखिए मैं किस्सा आपको सुना दूँ, जनाब अबू ज़र ग़िफ़ारी को दा खाने पर बुलाया जनाब सलमान ने, और जनाब सलमान जब खाने पर आए तो रोटी वोटी उन्होंने खुद ही सेकी वेकी और रखी उनके आगे।
जी जी।
जनाब अबू ज़र ने खाते वक्त कहा कि थोड़ा सा अगर नमक होता तो जनाब अबू सलमान ने कहा अच्छा रुको रुको, और गए, छोटी सी जगह ही होगी मदीना, वहाँ से थोड़ी देर में नमक लेके आ गए।
तो मज़ा
जब ये खाना खा चुके तो इन्होंने अपने दुआ के लिए हाथ उठाया, कहा पालने वाले हम तेरी हमद करते हैं, तेरा शुक्र करते हैं।
हाँ।
जनाब अबू ज़र ने कहा कि तूने हमें अल्लाह हमें काने बंदों में कनात करने वाले बंदों में रखा। तो जनाब सलमान ने कहा लिल्लाह ये ना कहो, अगर तुम कनात करने वाले होते तो मेरा लोटा गिरवी ना होता। जब तुमने नमक की फरमाइश की तो मैं जाके लो,
लोटा बेच के
ओह!
मैं लोटा गिरवी रख के आया हूँ कि बाद में पैसे दे दूंगा, नमक दे दो।
ले आया। हाँ।
ये तुम्हारे लिए अगर कनात करने वाले, तो वही होती कि उनकी यानी उनकी तालीम जनाब सलमान के
जी। ख्वाहिश ना करते दस्तरखान पे।
जी।
ज़रिए ये हो रही है कि तुम्हारा स्टेटस इतना बड़ा है कि तुमने नमक का भी ख्याल क्यों किया, रोटी आ गई थी काफ़ी नहीं थी, कि तुमने नमक के बारे में सोचा।
जी।
आप हम लोगों को चारों तरफ से घेर दे रहे हैं कि दस्तरखान पे हम लोग बैठे तो हम्म।
<laughs> नहीं, हम घेर नहीं रहे, हम ये कह रहे हैं कि हमारे लिए ये कमज़ोरी है कि भाई हमें एक अमल करने के बाद खुशी होती है, खुशी होती है
जी जी।
बिल्कुल ठीक।
तो फिर हम वैसे ही अमल करेंगे।
जी, जिस तरह
तो मतलब क्या रिप्लाई क्या करें, मतलब थैंक यू वेरी मच तो बोल ही सकते हैं ना, इतना बोल सकते हो खुश।
नहीं, वो तो ठीक है, मकसद तक नहीं, बल्कि हमारे यहाँ तो ये भी बात है कि कही गई है कि मासूमीन ने बाज़ औक़ात मना भी किया है कि उसकी बहुत तारीफ़ करना और ये करना कि कहीं यही ख़तरा है ना कि पैदा ना हो जाए, यही
हाँ, तकब्बुर नहीं लाए, लोगों को पकड़ पकड़ के बताएं नहीं हम लोग।
बिल्कुल बिल्कुल
ना हो जाए कि भाई सब लोग तारीफ़ करते हैं कि भाई ये अव्वल वक्त नमाज में आते हैं, क्या कहना है इनका, ये अव्वल वक्त आते हैं, ये अव्वल, अब उसके दिमाग में बैठ गई
बैठ
हाँ हाँ
कि
जाता है,
जी।
हम कुछ हैं।
फिर सोच में आ जाता है इंसान।
हाँ,
जी प्रोफेसर साहब, जिस तरह आपने जिक्र किया था अमल करने का, तो एक सवाल जो बहुत बड़ा सवाल है, मैं सोचती हूँ कि ईमान और अमल, अगर ईमान में अमल ना हो तो क्या वो काबिल कबूल हो सकता है? मैं अपने आप को बहुत बेहतरीन ईमान वाली समझूं या मुझे लगे कि मैं बहुत बेहतर हूँ, मेरे अमाल अच्छे ना हो।
अच्छा ये बताइए आप,
अक्सर लोग क्या करते हैं, अल्लाह ने हमें पैदा किया, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अल्लाह की हर चीज़ की तारीफ़ करेंगे, लेकिन उसकी बनाई हुई खिलकत इंसानों को जलील करेंगे, रुसवा करेंगे और अमाल ऐसे बुरे रखेंगे।
नहीं हमारा ईमान और अमल का ताल साथ वैसे ही है जैसे जिस्म का और रूह का है का है।
रूह का। जी
अगर रूह, आप कोई आदमी कहे कि खाली रूह को जिस्म कहे कि यानी आदमी की ज़िंदगी कहे, थोड़ी देर को मानो मानिए कि वो कहता है भाई रूह तो कभी नहीं मरती।
जी
अब हम कहे किसी के वालिद का इंतकाल हुआ है, ताज़ियत पेश करने के लिए गए और उनको समझा रहे मैं रूह कभी मरती नहीं, रो क्यों रहे बैठे हुए, <laughs> रूह कभी मरती ही नहीं है। वो कहेगा भाई अभी इस लाश को दफन करना है, गुस्ल देना है, कफन देना है, वो कहे दफन नहीं करो, रूह मरती नहीं है।
जी।
तो दोनों का साथ है। देखिए कुरान मजीद में मन अमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मोमिनुन, चाहे अमल खैर करने वाला अगर मोमिन हो, चाहे मर्द या औरत, तो अल्लाह कहता फ़लनुहयियन्नहु हयातन तय्यबा, तो हम उसे दुनिया में बिल्कुल पाकीज़ा ज़िंदगी बसर करवाएंगे, एक पाकीज़ा ज़िंदगी होगी।
जी जी
वलनजज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसनि मा कानू यामलून, और फिर वहाँ पर उसको उसका बेहतरीन अजर अदा देंगे जो उसने अमल किया।
किया है।
मगर ईमान, अब देखिए उसे आगे बढ़िए उसमें वलअस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ व तवासौ बिस्सब्र, जिन जो ईमान लाए और जिन्होंने सालेह आमाल अंजाम दिए, और फिर ये नहीं कि खाली अपनी ज़ात तक बल्कि पूरे मुआशरे को समझाने की कोशिश की कि वो हक़ और सब्र के साथ रहें।
लफ़ी खुस्र तो आसो बेहक जी। जी।
तो ये कहीं पर भी आप तलाश कीजिए का तो आमनु अकेला नहीं आया है कुरान मजीद में, हमेशा नेक अमल के साथ ही आता है, आमनु व अमिलुस्सालिहात।
जी। जी।
अच्छा, इसकी मिसाल मौलाना अली नकी साहब क़िबला सरकार सैयदुल उलमा ने इस बहुत मशहूर किताब उनकी इस्लाम की हकीमाना ज़िंदगी उसमें दी है कि एक पेड़ होता है, उसकी जड़ें होती हैं, फिर जड़ों के ऊपर वो तना होता है, तने में शाखें, फूल, फल सब लगे होते हैं, ये होता है।
जी।
वैसे ही दीन में जो ईमान होता है वो उसूल दीन के तौर पर होता है जिसमें कुछ करना नहीं होता।
जी।
अल्लाह एक है, वहदहू ला शरीक है, इसमें करना क्या है, ये दिमाग में इसकी जड़ होनी चाहिए। वो आदिल है, जुल्म नहीं करेगा, उसने अम्बिया को उस हिदायत के लिए भेजा, ये मानना ही मानना है,
बिल्कुल, जी जी,
जी।
कुछ करना नहीं है।
नहीं है। हम्म,
आ, इसके अलावा इमामत का सिलसिला बरकरार दिया, एक दिन हमें जवाबदेही के तौर
देनी है।
देनी है।
पर मैदान महशर में आना है, आखिरत, ये पांच उसूल दीन हुए।
जी। बेसिक है जो जानते हैं हम।
तो वो ये कहते थे और उन्होंने लिखा है कि अब कोई आदमी कहता है ये पांचों हैं, इस इस जड़ें मजबूत हैं, इसका फ़ैसला कैसे होगा?
जी। जी। जी।
जी,
जब तक पेड़ में पत्तियां ना हों, पेड़ में फूल ना लगे हों, फल ना लगे हों, तो फिर इसका फ़ैसला कौन करेगा कि जड़ें मजबूत हैं?
पूर्वी दिन। जी।
अगर पेड़ पत्तियां सूख रही तो इसका मतलब जड़ें कमज़ोर हो रही हैं, यही होगा ना। तो इसका मतलब है कि वैसे ही जो आदमी उसूल दीन की बात कर रहा है कि हमारा ईमान है, उसके अमल से फ़ुरू दीन ज़ाहिर होना चाहिए,
पूर्व बिल्कुल ठीक।
वाह,
जी, जी।
सर हर चीज़ है, वरना इसके बगैर नहीं हो पाएगा, मालूम ही
क्या कहने, बिल्कुल।
बिल्कुल ठीक।
नहीं होगा कि क्या क्या चीज़ है। वो कहते हैं हमें है, हम हमें अल्लाह पर ईमान है, हमें अल्लाह पर
हम्म,
जी।
भरोसा है। तो अल्लाह पर भरोसा ये नहीं है कोई हमारी, हम किसी क्लब के मेंबर हैं कि
एग्ज़ैक्टली।
हाँ हाँ
हाँ।
अल्लाह भी एक मेंबर है, हम भी हैं, एक दूसरे के साथ हैं, बल वो आमाल में।
आमाल में नज़र आना चाहिए।
अब ये कि अगर वो आमाल मिसाल के तौर पर जड़ के बग़ैर होंगे तो वैसे ही होंगे जैसे आर्टिफिशियल पेड़ आजकल बनाए जाते हैं,
बिल्कुल ठीक।
हाँ, काबिल कबूल नहीं।
रखे हुए हैं।
जी।
हम्म
अब आर्टिफिशियल पेड़ हैं, ना उनमें खुशबू होगी, ना उनमें फूल आएंगे, ना उनमें कोई, है ना।
सिर्फ़ दिखावट के लिए है।
इसमें एक बात जब पेड़ ही पर याद आ गई, इमाम ज़ैनुल आबिदीन की एक मुनाजात है, पंद्रह मुनाजातें हैं जो मफ़ातीहुल जनान में भी हैं।
जी।
तो पंद्रहवीं मुनाजात में इमाम ने दुआ की है कि पालने वाले मेरे दिल में अपने अपनी मोहब्बत के पेड़ लगा दे, प्लांट्स लगा दे मोहब्बत के।
हम्म,
अब मैं उसको रियलाइज़ करता हूँ तो मैं कहता हूँ कि क्या बात फरमा दी, कुछ कह सकते थे मेरे पेड़ में मतलब अपनी रोशनी के दो बल्ब जला दे, <laughs> कुछ कह सकता, कहा
जी।
जी जी जी, बिल्कुल।
जा सकता है ना।
पेड़ ही क्यों कहा?
पेड़ पेड़ की क्वालिटी क्या है कि वो उसमें ग्रोथ होती है।
ग्रोथ होती है, बढ़ता है।
आज अल्लाह की मोहब्बत इतनी है, कल और बढ़ी, कल और बढ़ी, उसमें फिर फूल आ गए, फल आ गए, यानी पेड़ का काम ये होता है कि, तो ये नहीं कहा, इसका मतलब है मोहब्बत इलाही भी एक दिन में नहीं पैदा हो जाएगी।
जी। जी।
जैसे प्लांट एक दिन में तैयार नहीं
हम्म, इसमें टाइम लगेगा। जी,
जी।
होगा, वैसे जैसे जैसे अमल करते जाएंगे, उसकी तरफ डूबते जाएंगे, वैसे ही वैसे पेड़ बड़ा होता चला जाएगा,
जी, जी। यानी हमारे जो आमाल है वो उस पेड़ के लिए पानी और फर्टिलाइज़र का काम करते हैं।
बड़ा होता है। वेरी नाइस।
फर्टिलाइज़र का काम करेंगे।
हाँ, काम करना पड़ेगा।
और वो वो इस बात का सबूत देंगे वो कि जड़ ठीक है,
बिल्कुल ठीक।
हाँ,
जी।
जड़ में कोई ख़राबी नहीं है क्योंकि पेड़ ठीक है।
यानी ईमान हमारा तरोताज़ा है, ताज़ा
जी। तरोताज़ा है।
हाँ, इससे ये फैसला हो जाएगा।
है, इस तरह नहीं। अच्छा, ये बड़ी प्रॉब्लम ये होती है कि ईमान जो होता है ना, मतलब ऐसा हम लोग को लगता है कि कोई एक ऐसी चीज़ है जो एक घंटे आएगी उसके बाद चली जाएगी तीन चार घंटे के लिए।
जी।
<laughs> नहीं, वो वो तो बिल्कुल बिल्कुल गलत ही बात इसलिए होगी, जैसे मैं हमने एक मिसाल ली जड़ पेड़ की,
ज़रूरत के मुताबिक।
हाँ,
जड़ें गायब हो जाएंगी और फिर पेड़ रहेगा और पेड़ गायब हो जाएगा और जड़ें रहेंगी।
जी।
भाई जब तक पेड़ खड़ा रहेगा और शादाब रहेगा, ग्रीन है तब तक जड़ें
तब तक जड़े हैं।
तब तक बिल्कुल।
भी हैं।
जी।
अच्छा, बिल्कुल वैसी ही है, जब तक रूह रहेगी तो जिस्म रहेगा। ये नहीं कि रूह चली गई है अब जिस्म चार घंटे यूं ही लटका
बिल्कुल।
अरे वो तो गिर जाएगा फ़ौरन।
रहेगा फिर रूह आ जाएगी, वो ये
जी, जी।
जी चलिए,
नहीं होगा। तो इसलिए ईमान के मतलब अमल सालेह और ईमान का यही गोया चोली दामन का साथ है।
जी।
यानी दोनों साथ में ईमान जो
और
हाँ,
है
अमाल।
अच्छा, जितना ये वो जो आप कह रहे थे किस दर्जे पर फ़ायज़ है, अभी बात ईमान का जितना कंसंट्रेशन बढ़ता चला जाएगा उतने ही अमल सालेह और निखरते चले जाएंगे,
अमल जो है। हाँ
जी,
बढ़ते चले जाएंगे, उसमें
वाह, ओके
यानी अगर हम उसे जी
फ्लोरिश करते चले जाएंगे, ये ना।
चले जाएंगे,
प्रोफेसर साहब सिंपल टर्म्स में कहे तो हमें इस बात का ख्याल हमें हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में रखना है कि हमारे आमाल किस तरह के हैं।
हाँ बिल्कुल,
ओके
अगर हमारे आमाल बेहतर हैं तो हमारा ईमान बढ़ता जा रहा है और हमें कोशिश भी यही करनी है।
हाँ हाँ।
हम्म
जी, आपने बहुत
अच्छा, और ये मैं आपसे अर्ज़ करूँ इसमें एक बात का इजाफ़ा करते हुए कि आप अमाल के खाली ज़ाहिर को नहीं, क्योंकि कोई भी अमल ज़ाहिर सिर्फ नहीं है, उसके अंदर एक उसकी स्पिरिट छिपी हुई
छिपी
जी, जी,
है।
हुई होती है,
उस तक पहुँचे।
यही स्पिरिट इसको गुड डीड में कन्वर्ट करती, यही बैड डीड में
एग्जैक्टली।
बैड डीड में, जी।
कन्वर्ट कर देती है।
हम्म
आपने खाना खिलाया है फ़कीर को सिर्फ अपना शो करने के लिए कि मैं कुछ हूँ, एक आदमी को आप देखिए कितने लोग हिंदुस्तान में ऐसे खाली तस्वीरें खिंचवा रहे हैं, केला
बिल्कुल।
जी बिल्कुल,
दे रहे हैं, फ़ोटो खींच रही है, ये हो रही है, ऐसे लोग कोई यूँ खींच ले खींच ले, आपसे क्या मतलब, आप गए थे काम करने के लिए, हो गया हो गया,
हाँ, बहुत चल रहा है आजकल। जी।
आप काम करके चले आए।
मगर ये नहीं कि अब सब लोग हो गए। वो एक किसी मौलवी के लिए हमने पढ़ा था कि वो बेचारे जाड़े का ज़माना था, बर्फबारी हो रही थी, वो बेचारे चले गए मस्जिद के अंदर, वहाँ कुछ खड़खड़ खड़खड़ उनको लगी तो नमाज़ पढ़ना शुरू कर दी।
हम्म
तो उन्होंने सोचा कि आज डंका बज जाए, पूरी रात नमाज़ पढ़ते रहे, दो दो रकत करके।
अच्छा,
सुबह जब मजमे वाले आए तो इनको अंदाज़ा हुआ दात दात कोई कुत्ता ठंडक में घुसाया था, चटाई के पीछे बैठना चाहता था।
गुस्सा
यानी इनकी पूरी रात जो इबादत में गुजरी थी
सख्त तो कुत्ते के
जी।
कुत्ते की कुर्बत की बुनियाद पर ही नमाज पढ़ रहे थे। तो इस नमाज का क्या फ़ायदा हम लोग माने
बिल्कुल। अच्छा,
बिल्कुल ठीक आप
हमारा <laughs>
ऐसा भी हम लोगों को नहीं सोचना है ना। एक चीज़ और हमने देखा है कि मतलब हम लोग किसी के ईमान को जज नहीं कर सकते, राइट?
नहीं, आप ईमान
यानी अगर दूसरे दर्जे तीसरे दर्जे पे कोई अपने आप को समझ रहा है और समझ रहा है कि पहले दर्जे वाला या थोड़ा अभी शुरू किया है इस्लाम पर अमल करने वाला, दीन पर अमल,
ये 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 तो ये तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अगर बयान फरमा दिया तो इसका मतलब ये है कि हम लोग ये भी नहीं कि ये ये दर्जा ईमान में हमसे ज़्यादा हैं तो हम कुछ डिप्रेशन में चले जाएं कि
जी
जी।
जब इतने काबिल असहाब में फ़र्क हो सकता है तो तुम में भी फ़र्क हो सकता है।
हम तो कॉमन पीपल हैं, जी।
तुम अपनी एफर्ट करो, कोशिश करो जहाँ तक कर सकते हो।
जी, आपका बहुत-बहुत शुक्रिया, आपने हमें हमें इतना कीमती वक़्त दिया और इस टॉपिक को, ईमान के टॉपिक को एक बेहतरीन तौर पर एक्सप्लेन किया।
<laughs>
मैं भी बहुत आपका शुक्रगुजार हूँ कि आप लोग ऐसा मौका फ़राहम करते हैं।
जी बहुत शुक्रिया जी।
जी हाँ नाज़रीन, ईमान एक ऐसी चीज़ है जिसे बचाना मुश्किल ही नहीं नामुमकिन लगता है आज के दौर में, लेकिन हम सब की ज़िम्मेदारी है और कोशिश ये होनी चाहिए कि जो हमारा ईमान हो वो हमेशा ताज़ा हो। और जिस तरह से आगा ने एग्ज़ाम्पल दिया है कि एक पेड़ की तरह होना चाहिए जो हमेशा मतलब ताज़ा रहे, जिसकी जड़ें भी मजबूत हों, जिसकी शाखें भी मजबूत और इसमें फल भी निकलता रहे। तो ईमान एक ऐसी चीज़ है जिसके आज के दौर में बचाना यकीनन बहुत मुश्किल है, लेकिन हम लोग कोशिश कर सकते हैं कि अपने ईमान को हम लोग बचा के रखें, बाकी रखें। और एक और चीज़ है, जैसा कि आगा ने कहा था कि हम कभी अपने आप को किसी से ज़्यादा ना समझें या अपने से कम किसी को ना समझें। ये चीज़ें बहुत कॉमन हो चुकी है, लोग बात ही बातों में कहने लगते हैं कि वो अभी इतने पे हैं, हम अभी इतने पे हैं, तो इसको दूर करना होगा। इसी उम्मीद के साथ इस प्रोग्राम को यहाँ पर ख़त्म करते हैं। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में फिर आप तमाम लोगों से मुलाकात करेंगे। हम लोग देखते रहिए Channel WIN. बहुत शुक्रिया।